एक Generalist की Friend उससे अपने एक बड़े businessman के साथ affair के बारे हो बताती है उसके एक वीग बात ही उसका murder हो गया था और इसके बारे में इंविश्डेशन करने के लिए वो Generalist उस businessman के लिए काम करने लगती है Slowly Slowly बहुत सारे राज बाहर निकलती है हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको परफेक्ट स्टेंजर ये 2007 की एक बहुत ही अच्छी मिस्ट्री हॉलिवड मुवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ इसकी इंडिंग भी ट्विस्टेड है जो आफ फिगर आउट नहीं कर पाऊगे तो अन तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा इसे दबाने के लिए वो कितने भी पैसे खर्च करने के रिए रेडि था पर रोवेना इस बात के लिए नहीं मानती वो अब सेनेटर को एक्स्पोज करने वाली थी तो इसके लिए बहुत ही खुश थी अपने कलिक मायल्स के साथ इसे सेलिब्रेट कर दिया पर अगले दिन उसके बास ने उसे ऑफिस में बुला है कहा तुम्हारा सोर्स अब पलट चुका है सेनेटर ने उसके सोर्स को यह बहुत सारे पैसे दे दिये और इस वज़े से अभी स्टोरी वो रन नहीं कर सकते है क्योंकि उनके पास एक रिलाइबल सोर्स नहीं है रविना इस बात पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होगी क्योंकि उसके करियर के लिए एक बहुत ही इंपोर्टन स्टोरी हो सकती थी उगुस्से में इस्टेशन पर आए और वही पर अपनी ओल्ड फ्रेंड ग्रेस से मिल दिये ग्रेस नहीं उसे बताया कि मेरे पास तुमारे लिए एक स्टोरी है हैरिसन हिल ये एक बड़ी एड़राइजिंग एजनसी का ओनर था ग्रेस ने गाए कि एक फंक्शन में मैंने उसे देखा हुआ था तो मैंने डारेक्टली उसे ओनलाइन कॉन्टेक किया हम दोनों की बादचीद होने लग गए और हम फ्लर्ट भी करते थे एक दिन में डारेक्टली नुई यॉक आके उसके सामने आके उसके बाद क्या था हम दोनों इंटिमेट हो गए इसी तरीके से हमारा अफेचरा पर एक दिन अचानक से उसने कॉल करना ही बन कर दिया ग्रेस चाहत ही थी कि रोविना हैरिसन हिल को बदनाम करे ग्रेस और रोविना ये बचपन से एक दुसरी की नेवर्स थे पर हम रोविना के एक्सप्रेशन से देख सकते हैं इक ग्रेस से मिलकर वो इतनी खुश नहीं थी घर आने के बाद रोविना ने हैरिसन पर ज़रा रिसर्च किया पर इसमें वो ज़्यादा इंट्रेस्टेड नहीं थी एक दिन रोविना को ग्रेस की मदर का कॉल आया वो कहती है कि ग्रेस घर पर ही नहीं आयी उसके लिए बहुत ही वरीड थी रोविना ग्रेस की मदर को कहती है कि ग्रेस को कुछ भी नहीं हुआ एक फीक पहली तो मैंने उसे बात की थी हосpital से call आया था Grace की dead body को recognize करने के लिए रोविना को बुलाय जाता है रोविना फिर hospital पर गई वहाँ पर dead body के आउग वेगरा सब को swollen थे Grace की body पर tattoo से रोविना उसे पहचान लेती है इस बात से उप बहुत जादा disturb हो गई रोविना Grace की मदर को promise करती है कि जिसने भी ये किया होगा मैं उसे धूण निकालूंगी Grace का एक boyfriend भी था जिसके साथ आजकल उसके जगड़े चल रहे थे पर उसने नहीं किया था Next in में Rovina ने Miles से बात की Miles Cyber Security में है Rovina Harrison और Grace की बीचे जो भी chatting हुई थी इसके बारे में जानना चाहती थी उसे लगता है कि शायद Harrison Hill ने ये सब करवाया हो सकता है Miles भी Grace को जानता था तो Rovina ने उसे बूचा क्या तुम उसके contact में थे Miles ने कहा कि जब मुझे पता चला कि तुम्हारे boyfriend के साथ ग्रेस इंटिमेट हुई है उसके बाद मैंने उसे कोई भी संबन नी रखे यही रीजन था Rovina Grace से अफसेट थी Miles सारी चीज़े पता करता है Grace से जो चैट करता था उसका username Addix है अगर Rovina प्रूव कर पाई कि Harrison Hill ही Addix है तो इस crime से उसे वो connect कर सकती है यही काम करने के लिए एक fake ID बना कर वो Harrison Hill के लिए अब काम करने वाली थी यह सब करने के लिए Miles उसे help करता है Rovina का एक boyfriend भी है जो Miles को अच्छा नहीं लगता क्योंकि Miles उसे like करता है इसके बाद हमें Harrison Hill दिखा जाता है यह इस type का character है कि अगर उसके साथ किसी ने धोका किया तो उसे बहुत जादा गुसा आता है पर वो खुद धोकेवाज है अपने wife पर cheat करता है अपने mentor से client चुरा लेता है Rovina जब उसके लिए काम करने लगे तो उसे notice करता है Miles को Grace के autopsy report से पदा चला कि Grace को poison देकर मारा गया था पर यह poison उसकी आखों में डाला था जब उसका murder हुआ तब वो pregnant भी थी यह सारी बाते वो Rovina को बता देता है Rovina को यह सब disturbing लगा पर फिर भी अपने job पर वो focus कर दिया अपने colleague से उसने Harrison के बारे में पूछा उसके office के बारे में पूछा colleague ने का कि Harrison के बहुत सारे affair हुआ करते थे खुद के office में भी 2000 उसके affair थे उस पर कैसे स्वगिरा भी हुई थी पर उसके पास बहुत सारे पैसे है उसने इसे निप्टा दिया उसकी wife उस पर बहुत जादा गुश्सा है अगर उनका divorce होता है तो उसे बहुत सारे पैसे मिलेंगी इस वज़े से अब तक वो उसके साथ है वो सिर्फ वेट कर रही है Harrison को affair करते हुए पकड़ने का इसके बार divorce लेकर उसके बहुत सारे पैसे लेकर वो चली जाएगी घर बर मायल्स रोविना के लिए चैट के लिए सेट अब करवा देता है अब वो Harrison की एक्स employee के नाम से Harrison से चैट करेगी यह सब confirm करने के लिए कि Harrison ही addict है यह आपर वो discuss करे थे यह Harrison की wife नहीं murder किया हो सकता है क्योंकि उसके पास ही पैसो का motive है रात में Harrison से चैट करते वग रोविना ज़रा कतरा रही थी पर मायलस उसके PC का control लेकर directly Harrison से contact कर देता है जब तक Harrison और रोविना ने बात की तब तक मायलस ने Harrison के सारे चैट निकाल लिये थे मायलस ने रोविना की permission लिये हुए यह सब क्या था तो इस वज़े से रोविना उस पर बहुत जाता गुस्सा हो गई उसे यह सब फिर से करने के लिए मना करती है रोविना की फिर Harrison से रेगुलरली बात करना स्टार्ट हो गया था यह दोनों एक दुसरे से फ्लर्ट करते थे रोविना ने उसे कहा कि मैं पहले तुमारे ओफिस में काम करती थी Harrison फिर डारेक्ली उसे उसकी फोटो मांग लेता है रोविना ने जल्दी से मायस को कॉल लगाया और कहती है कंपनी की डेटाबेस से वहरोनी का नाम की लड़की का एक फोटो निकालो Harrison चैट को बन कर दे इससे पहले मायस ने फोटो उसे भेज़ दी ये फोटो रोविना की PC पर ही थी तबी सामने से Harrison आ गया ये वो PC बन करने का बहुत ट्राइ करती है और फाइनली उसे बन करती है Harrison रोविना से भी फ्लट कर रहा था उसने कागा कि मैं पास के बार में हूँ अगर तुम चाहो तो मेरे साथ आ सकती हो रोविना ने कागा कि अगर मुझे लगा तो लास्ट में में आ जाओंगी आज रात रोविना और मायल्स की Grace के केस के इन्वेस्टिकेटर के साथ मीटिंग थी वहाँ से उन्हें पता चलता है कि जिस पोईजन की वज़े से Grace की डेथ हुई यह पोईजन बहुत ही common है कोई भी इसे access कर सकता है इसका नाम में Bella Donna इसके बाद बार में मिलने के लिए Rowena Harrison के पास आई Harrison उसके लिए एक special drink order करता है कहता है पूरे town में सिर्फ यही परे मिलता है आज Harrison ने अपने एक employee को मार कर office से बाहर निकाल दिया था क्योंकि उसने धोका दिया है इसके बार में Rowena उसे पुछती है तो Harrison कहता है मुझे धोका देने वाले लोग अच्छे नहीं लगते तो Rowena ने कहा हम दोनों यहां कर कह रहे है तुम्हारी wife है पर फिर पिर तुम मेरे साथ हो यह बात Harrison को अच्छे नहीं लगी वो कहता है कि मैं तुम्हारी लिए गाड़ी book कर देता हूँ वो तुम्हें घर पर छोड़ देगी घर पर आने के बाद Rowena फिर से Harrison के साथ चैट करने लग गई यह आज राट डर्टी चैट कर रहे थे पर हम देख सकते हैं यह Miles बहुत ही ट्रंक था और हो Harrison का ढोंग लेकर उसके आकाउंट से Rowena से बात कर रहा था अगली दिन सुबा Rowena से मिलने के लिए उसका बॉइफरेंड आया यह वही बॉइफरेंड है जो Grace के साथ भी इंटिमेट हुआ था Miles रोवेना को कॉल करता है तब उसने बैगराउंड में उसके बॉइफरेंड का आवाज सुना Miles इस पर गुस्सा हो गया कहता है तुम अभी भी उसको डेट क्यों कर रही हो उसने तुम पर चीट किया था रोवेना इस बात को मानने नहीं वाली थी तो Miles ने कहा कि तुम्हारा बॉइफरेंड आज रात पुलीस टेशन जाकर एक DNA टेस लेने वाला है पुलीस को लगता है कि ग्रेस का बेबी उसका ही था इस पर रोवेना गुस्सा होगी उसने अपने बॉइफरेंड को कंफरंट किया बॉइफरेंड भी गिल्टी मेहसूस करता है कहता है कि शायद वो बेबी मेरा हो सकता था रोविना ने फिर गुसे में उसे ब्रेक अप कर लिया वो ज़रा अफसेट होकर काम पर जा रही थी पर नीचे हरीसन उसका वेट कर रहा था वो गया था कि मैं तुम्हें लिफ्ट देना चाहता हूँ कल रहा जो भी हुआ इसको हरीसन ने इतना ज़ाद सिरियसली लिया नहीं नेकसिन में मायल्स और रोविना डिस्कस कर रहे थे मायल्स ने हरीसन की वाइफ के बारे में भी ज़रा इन्फॉर्मेशन निकल वाई उसे पता जला कि उन्होंने फार्मासोटिकल कंपणी में इन्वेस्ट किया था अगर इनको हरीसन की इमेल का एकसेस मिल गया तो बहुत सारी चीज़े प्रूफ कर सकते है मायल्स राइरिकली से हैक नहीं कर सकता था तो उसने रोविना को एक USB दिया कहता है कि इसे जाकर हैरीसन की PC पर लगा तो इसे इन्हें इमेल का एकसेस मिल जाएगा रोविना भी रात में जाकर हैरीसन की PC पर USB लगा देती है पर PC में बहुत ही अच्छा सौफ़वेर था जो इस तरीकी के अटैक को रोकता है और जानक से हरीसन ने रोविना को अपने आफिस में पकड़ लिया वो भुशता है कि तुम किस के लिए काम करती हो रोविना कहीती कि में तुम पर स्पाय नहीं कर रही थी हरीसन को बिलीव नहीं हो रहा था तो रोविना ने कहा वो तुम्हारे लेक लिस्ट छोड़ने के लिए आई हुई थी तुमने कहा था कि वो ड्रिंग कही भी नहीं मिलता पर मैंने सर्च किया आसपास 17 रेस्टरांट है जहापर वो ड्रिंग मिलता है उसी की लिस्ट में तुम्हें देने के लिए आई हुई थी इतनी सारे डिटेल्स देकर हरीसन भी उस पर जादा शक नहीं करता वो फिर उसे कहता है चलो मैंने साथ ड्रिंग के लिए चलो ये दोनों एंज्जॉय कर रहे थे थोड़ी देर में रोविना वाश रूम गई तभी उसका मोबाइल बचता है ये मैसेज माइल से आया हुआ था वो कहता है कि ठीक है मैं हैरिसन की कॉम्पेटर में गुसने का कोई अनादर वे ढूंड लोंगा इस बात से हरिसन कंफर्म हो गया कि रोविना उस पर स्पाई कर रही है वो जब उसे घर छोड़ने के लिए जा रहा था तो कहता है कि आप मुझे सब कुछ सच-सच बताओ हरिसन को लग रहा था कि रोविना पुलिस के लिए काम करती है रोविना भी उसे सच नहीं बताती, हैरिसन को जो लग रहा था, उसके हाव में हाव मिलाती है हैरिसन उस पर बहुत गुस्सा था, कहता है कि मुझे लग रहा है कि तुम्हें मार डालो, पर मैं ऐसा कुछ भी नहीं करूँगा अब अगले दिन मार सी हरिसन के ऑफिस में पहुच गया, वो कहता है कि मैं आपके IT डिपार्मेंट से आया हुआ हूँ कल रात किसी ने आपके PC को एकसेस करने का ट्राय किया, तो इसकी सिक्यूरिटी बढ़ाने के लिए मैं आया हुआ हूँ हरिसन भी उस पर बिलीव कर लेता, मैल्स को जो भी चाहिए था, यह सारी इंफोर्मेशन वहाँ से मिल कई यहाँ की टूर लेते वक्त हरिसन की वाइफ जो फोटोस निकालती है, यह फोटोस मैल्स ने देखी उसे बता चला कि हरिसन की वाइफ ने बहुत सारे लोग को ड्रग करकर उनका फोटो शूट किया था, सबकी आखों की फोटो ली थी, यह सारी चीज़े बहुत ही लीगल हुई थी, पर यह जी इस डारेक्ली हरिसन हिल को ग्रेस के मर्डर से कनेक कर दिया, अब इनके बास हर सारे सबूत थे, रात में रोविना माइल से मिलने के लिए उसके घर पर आई, माइल्स के क्लॉजेट से कुछ आवाज आ रही थी, वो उसके PC के थी, जो उसने क्लॉजेट के एक सिक्रेट रूम में रखा हुआ था, रोविना अंदर जाकर देखती है, तो उसके सारी तुमने ये सब किया है, माइल्स कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं सिर्फ ग्रेस के साथ एक बार इंटिमेट हुआ था, उसके सारे फोटोज है, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, मैंने कोई भी मर्डर नहीं किया, हैरिसन के खिलाफ उसने जो भी सबूत लाए है इस सारे सबोटो रूविना को दिखाता है, रूविना यहाँ से अपसे टोकर चली गी, पर हैरिसन हिल को उन्होंने फ्रेम कर दिया था, उसे पुलीस पकड़ थे, कोट रूम में उस पर केस चलता है, और उसे गिल्टी करार दिया गया, इसके बाद हम दहीते है कि रूवि रूविना के घर में सब देख लिया था, वो उसे बुचता है कि तुमने ग्रेस को मारा क्यों, रूविना का फिर हमें फ्लैश बैक पता चलता है, वो जब छोटी थी तो उसके स्टेप फादर उसे अभ्यूस किया करते थे, एक बार यह करते हुए रूविना की मदर ने उ और बचपन से वो रूविना को ब्लैक मेल कर दी आ रही थी, वोस राज जब वो स्टेशन पर रूविना से मिली और हैरिसन हील के बारे में बताया, वो सरा भी उससे ब्लैक मेली कर रही थी, रूविना इस सबसे तंग आ गई, उसे कभी ना कभी तो एंड करना ही था, तो रोविना को पेंटिंग में पॉईजन यूज किया गया था इसके बार में पता था इनी सारी चीजों का फायदा उठा कर उसने एक perfect murder किया ये सब चीजे रोविना जब मायल्स को बता रही थी तो मायल्स भी उसे सहारा देता है वो कहता है कि सब कुछ बहुत ही perfect था पर अब ये मुझे पता चल चुका है इस रास को राज रखने के लिए तुम किस हद तक जा सकती हो वो रोविना के साथ intimate होना चाहता था रोविना को मायल्स की खीन आई और उसे भी मार दे दिया उसने विरुस के पास जो poison था ये मायल्स के हाथ में रख दिया मायल्स के नाकोनों से अपने आपकर वार कर दिया और विरुपुलिस को call लगा दिया उसने सारी चीजे इस तरीके से stage की थी ये मायल्स नहीं सब कुछ क्या हुआ है वो फिर उसे और एक मर्डर करकर बच गई थी पर इस बार भी रोविना को उसका नेबर देख लेता है इसी क्लिफ हैंगर के साथ ये मुवी एंड हो जाती है ये मुवी हमें रियलाइस करवाती है कि पर्फेक्ट मर्डर जैसे कोई भी चीज नहीं होती हमने जो भी गलत किया इसे एक कंसिक्वेंसेस हमें भुगत नहीं पड़ते हैं माइल्स लड़कियों को एक्स्प्राइड करता था उसी दरीगे से हैरिसन हिल ने भी अपनी वाइपर बहुत बार चीट किया था रेस का मर्डर हुआ क्योंकि कि रोविना को ब्लैक मेल कर रही थी और फाइनली रोविना भी परफेक्ट मर्डर कर नहीं पाए उसे फिर से अपने नेवर ने देख लिया हर बुरी एक्शन के लिए हमें भूगतना पड़ता ही है इसे के साथ आज का वीडियो हम खत्म करते अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करतीजेगा ये बहुत सारी मुविज लेकर आते रहता है तो प्लीज चानल सब्सक्राइब करतीजे और बेल इंटिवेशन आइकोन ने मत भूलेगा हम वेसे मिलेंगे और एक मुविज के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खेल रगिया